टेन देखिए क्या कह रहा है कि if f x equal to में दिया हुआ है यहाँ ए माइनस एक्स का पावर एन का whole power one by n और ए क्या कह रहा है? ग्रेटर देन है zero and n belongs to natural number n क्या है? नेचुरल नंबर से बिलोंग करता है। तो हमें प्रूव करके दिखाना है कि एफ एफ एक्स का वैल्यू जो होगा एक्स होगा फॉर ऑल एक्स, किसी भी एक्स के लिए। यानी एक्स क्या होगा यहाँ पर, एक्स क्या होगा यहाँ पे, कोई भी रियल नंबर हो सकता है। तो हमें चलिए देखते हैं यहाँ पर एफ एफ एक्स का वैल्यू निकाल कर। तो यहाँ हम लोग एफ एक्स के प्लेस पर यहाँ पे ये रख देंगे ए माइनस एक्स का पावर एन का पावर वन बाई एन, ठीक है, मैंने रख दिया। अब इसका मतलब क्या है कि फंक्शन एफ में एक्स के प्लेस पर ये रखना है। तो चलिए इसमें रखते हैं, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ए माइनस एक्स के प्लेस पर ये रखेंगे, ए माइनस एक्स का पावर एन का power one by n, x के प्लेस पर रख दिया हमने, इसको रख दिया एक्स के प्लेस पर, और यहाँ पावर में है एन और इस पूरे का पावर है वन बाई एन। तो यहाँ देखो ना एन से एन कट जाएगा। अब देखिए यहाँ क्या बचेगा, ए माइनस ए और ये माइनस माइनस प्लस एक्स का पावर एन और इसका power one by n, a से ए आपका कट जाएगा, एक्स का पावर एन और इसका पावर है वन बाई एन, तो एन से एन यहाँ कट जाएगा, एक्स नहीं आ जाएगा। देयरफॉर हमने दिखा दिया कि एफ एफ एक्स का वैल्यू जो होगा फंक्शन एफ में एफ एक्स रखने पर वैल्यू जो आएगा वह क्या आएगा, एक्स आएगा। समझ गए? चलिए क्वेश्चन।